करना है अरे यह तो मुबाइल है यार मल्टी मीटर यह है अगर इस वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि इस वीडियो में मैंने कमाल की बाते करी है कुछ सीखने के नॉलेज भी दिया है कि यहां बढ़े कि यह 2.1.2 ऐसकी यह 1 वनकय रॉइस्टर है सो कितनी रेडिंग कितनी अच्छी और एक्कुरेट है यहां पर देखो इस बीप की कंट्रिटी देखेंगे तो तो यहां पर दूएल को मैंने लगी हुए है इसकी ऑने देखें इस रेडिंग देखिए जिरो वूम्स का रेजिस्टर है यहाँ पर एकुरेसी देखिए यहाँ पर एकुरेसी देखिए यह तो ब्लुटूटूट डी एमें यह अप्लीकेशन आपको डाउनलोड करनी है यहां पर यहां पर रड़ लगाना होगा यहां पर डायोड मोड पर चेक कर पाएंगे तो आप कूल टेस्टिंग कर सकते हैं आप सेल्सियस फेरेनाइट का आटो मोड मुल्टिमीटर है तो सबसे पहले अगर मैं ऑफ कंडिशन की बात करूंगा और अगर आटो कंडिशन की ब तुमन आप देख सकते है पैनल काफी अच्छा है काफी बड़ा है और मैं इसको बजर बजाता है अगर आपको टेंपरेचर यूस करना है तब यहां पर तेंपरेचर के का रहा रहा है क्योंकि डाएब टेस्टेस्ट बजर कंटिटी एपसी तबरेचर तेस्ट फरनाइड करके ऐसा दिया हुआ है जिससे आप इसको चेक कर सकते हैं और इसके अलावा भी बहुत तरी चीज यहां पर दी हुई है अब मैं तोरा सा और आगे जाओंगा तो यहां पर अलग-अलग ठीज दी हुई है और यहां पर जैसे कि मैंने बताया कि इसकी कितना उम्सी चेक करेग हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जित के जिती हुई है जित है मेरा फिटूर जित है मेरा गुरूर जित है मेरी जुर्ण तो हमाई यूडूब फैमिली कैसा आप सबी लोग आप बहुत अच्छोंगे दोस्तों याड़ आप लोग में अभी तक चलाए होंगे इस तरह के मैनुवल मल्टीमीटर जिसमें आपने इस तरह का रोटेटर देखा होगा लाइक और जिसमें लाइटिंग होगी रोटेटर होंगे सब तरह के फंक्सिन होंगे इस तरह के मैनुवल मल्टीमीटर आपने चलाए होंगे आपने चलाए होंगे महेंगे मल्टीमीटर यह इस त इतर के l PlayStation 1200 घ्वाटि आपका बोंटमिटर मिल्टी मिटर जो मैनूल मिल्टिमिटर जो आते हैं घर रेग और देख हो यहां के इस की आपने मुल्टिमेट्र ग happy इला हमें तो कभी आप आमने कोई ऐसा मुल्टिमिटर केे जला देखा है कि मैं चला में और आप मेरे को अलग कोई डिस्प्ले में राए देखा है कि आपने ऐसा मल्टीमीटर नहीं तो चलिए आपको आज उस मल्टीमीटर से रूब रूब करवाता हूं जी यह है मेरे खाल से इंडिया में सबसे पहला आने वाला एक ब्लुटूट डिजिटल मल्टीमीटर और इस कि आपने यहां युसके आवज जस आपको आपके जो भी डूएल डिस्प्ले जिस पर आप देखना चाहते है उस पर बहुत कमाल कि आपको डिस्प्ले में दिखाए देंगी और इसको मैं पूरा यूज करके बताऊंगा और बताऊंगा इसके सारे फीचर तो यह वीडियो कर लिए और इस मोटी मीटर के बारे म pien mínimoLard में पूरिज भी में चाppers करेंके दो जैन लिए मत थींच अब कूछ अबान झानको न שמש में खास्थ और इस दो दिखिए मल्टी मीटर अब को देख लिए और आपको दो हम एसको में थान से देख लीजे इस तरह का मैं पड़निय तूल के नम से इसको मैंने जोया के बरांडिंग में इसको युज किया और यपी बावर टूल के नम से और याप देखेंगे कि काफी अच्छा मुल्टिमीटर है इसकी जो बीप है जो sound है जो इसका जो sound होता है continuity का भी काफी तेज है और इसमें अगर मैं बात करूंगा प्री इंस्ट्रॉल पहले से इसमें आपको सेल देखने को मिलेंगे इसमें सेल लगाने के ज़रूरत नहीं है और आप इसको यह देखिए इसका डिस्प्ले भी काफी बड़ा है काफी बड़ा डिस्प्ले इसका और हलाकि इसका सबसे में फीचर यह है कि यह डूएल डिस्प्ले निकालता है जैसे कि इसको बताने के लि तो जोड़े रहें वीड़े से तो दोस्तो आए यह समय से पर करते हैं सब से हम पर गार सब दाइब। तो आप देखेंगे यहां पर एक Bluetooth सिगनल ओन हो चुका है अब इसको दो सेकंड दबाई रखेंगे तो यह बंद हो जाएगा ठीक है अब दूसरी बात है अब आपको यहां पर क्या-क्या आप इसके साथ जो प्रोब आईगी मैं आपको दिखा देता हूं इसके साथ इस तरह की प्रोब आई है और अगर आप यहां लगाते हैं तो आप इससे क्या-क्या चेक कर सकते हैं यह देखें इस तरह की प्रोब आई हैं और इसको आप बाहर निकाल सकते हैं और इसको आप द सोफार के लिकाक। इस तरहिका हो जाएगा इसे को चेक कर सकते काफिए अच्छा प्रोटेक्शन कैप ढिया हुआ है आप अगर रेद्व लगाएंगे तब आपको यहां पर ब्लहेग सकते के लिद। फिएces तेस्टिंग कर सकते हैं आप सेल्सियस फेरेनाइट को चेक कर सकते हैं मालो आप अगर अपने समडी को आप कैलिब्रेट करना चाहते हैं तो उस ताइम पे आप सेल्सियस पर काम कर सकते हैं कि कितना डिग्री सेल्सियस है और कितना फेरेनाइट है इस पर काम कर सकते हैं आप voltage चेक कर सकते है ohms की reading चेक करना हो तो भी आपको यहीं पे लगाना होगा आप हर्ट्स अगर हाट करना चाकते हैं तो भी आप आपको देखने को मिलेगा और अगर आप इसको यहां से निकाल कर यहां लगाएंगे common आपको common ही रखना है तो आप 10 ampere तक की reading आप ले सकते हैं अगर आप measurement करना चाहते हैं current का कि कितने 5 ampere 10 ampere तो आप इसकी measurement कर सकते हैं ज्यादा तर जो हम यूज करते हैं technician वह हम यहां पर यूज करते हैं क्योंकि यहां पर हमको वोल्ट हमको यहां पर ओमेगा हर्ट्स और capacitor डायोड मोड बजर मोड और celsius और यह चेक हो जाता है अब हम इस रोटेटर की को यहां पर इस तरह से रख दिया आप देख सकते है पैनल काफी अच्छा है काफी बड़ा है और अगर मैं इसको बजर बजाता हूं तो देखें बजर बजर आए अनुड आए हम आगा है तो आटो मोड में यह तरह से में चला जाता है और में कुछ रीडिंग भी आपको देगा और बजर की साउंड देगा तो बिसिकली यह कर सकता है आटो बोर्ड में और एक तरह से ओम्स और एक बज़र मोड पर काम करता है अगर मैं यहां पर चले जाओंगा यहां भी मैयनुवल्स भी आए तो मैं वी बताने वाले प्रक्राइब उसके लिए ल vanधर से दिरे एक बटन दिया हुआए और यहां पर इसक ही अपर बिता हुआंक मोरें अवे इसको लाइडर यह पन चाहिता हूं घ electromagn दे बात करूँगा यहां पर अगर मैं इसको दबाता हूं तो देखिए यह AC में आ जाता है मतलब यहां पर हम AC चेक कर सकते हैं अब कितना चेक कर सकते हैं इसकी क्या मैपसिमम और क्या मीनिमम अगर मैं मैजरिमेंट आपको मैनुलि वुक्ष में बता पाऊंगा इसके बार में हम करते हैं तो यह सिर्फ DC में ही चेक करता है अगर मैं इसको यहां कर लेता हूं आप तो यह मिली वूल्ट के चेक करता है basically milli bolt अब इसके milli bolt निकाल सथ है DC से और आप milli बोल निकाल सथे AC के तो यहां पर चेक कर सकता है और आपको temperature यूज करना है temperature चेक करना है तब आप तीक है यहां पर Fahrenheit डेख सकते हैं आप यहां पर DC यहां पर तो इसको चिंज करने की ज़रूद नहीं पड़ती है तो आप देखें यहां पर सेल्सियस मूड यहां पर दिख रहा है जिसे हम टेंपरेचर निकाल सते हैं तो आप यहां पर देखें थर्मामीटर भी बना हुआ है तो यहां पर भी साइन है हम अगर अपनी SMD का या किसी भी चीज का टेंपरेचर देखना चाहें तो यह टेंपरेचर हम सेंस कर सकते हैं इसके साथ में टेंपरेचर सेंसिंग केबल भी आई है तो वह केबल भी आपको यहां पर देखने को मिल जाएगी, तो वो केबल भी मैं आपको दिखाता हूँ और उसके बाद में अगर मैं बात करूंगा यह है ओमस मोड़ तीन ओम यहां पे चार मोड यहां पर देए हुए है इक मोड़ अभी तो ओमस मोड में आ गया है जिसमें यह एपसिमम वैल्यू मेगा उन तरक चेक कर सकते हैं कितने मेगा यह मैनुवल बुक में अपन बताएंगे पढ़के दूसरा अगर मैं बात करूंगा यहाँ पर डायोड मोड और बजर मोड दिया हुआ है यह वोल्ट इसलिए दिया हुआ है क्योंकि डायोड वोल्ट पर यह के लिए तीन चीज यहां पर चाल चीज यहां पर दे रहा है कैपसिटर एक ओम एक डायोड बजर और एक फैरनाइड काफी यहां पर सेग्मेंट आपको देखने को मिलेगा अब यह बिसीकली हर्ट है जो आप यहां पर आटो रेंज पर हर्ट चेक कर सकते हैं सो बिसीकली कि बात करें यहां पर आपको यहां पर यहां पर आपको लिए चाहर करेंग रगाशन का सकते हैं सो यह भी दिखाना चाहूंगा तो आप देखें यह देखें तो Bluetooth DMM यह एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करनी है मेरी डाउनलोड एप्लीकेशन आपको इस तरह के आएगी अब यहां पर इस अप्लीकेशन में सबसे पहले आपको रजिस्टर करना पड़ेगा तो आप क्या कीजेगा यहां पर जाकर आप सबसे पहले जैसी उपन करेंगे तो यह आप से एक साइनिंग मांगेगा तो आप इस पर साइनिंग ज़रूर कर लिजेगा और आपको इसमें कोई भी इमेल आइडिया पास्वर बना के कुछ भी नहीं है इसमें वेब साइट खुलने की ज़रूरत नह अशलिए यहां पर एक कोसंद माड़ का चिंध माना रहा है अभी तो यहां पर अनकनेट्टेट्टेड़ अब देखे जैसे में इस में यहां पर Bluetooth का बटन दबाऊंगा तो Bluetooth चालू हो जाएगा और मल्टी में यहां पर यह कर्णेट हो जाएगा देखे कितनी देर में कितन मिली सेकेंड में यह 1 सेकेंड मी निलगा और यहां पर करणत हो गया है अब आप देख सते हैं कि यहां पर इसको में appeal करोंगा यह देख़ें यह आ। है के सब दूसपले है जीकि देखर आप यह देखरेंग को डिस्प्लेज आप एक्रूरेसी देखे इहां पर इसको पूरा चेक करके बताओंगा तो आपको बता चल जाएगा और इसकी रेंज भी काफी अच्छी है इसे मैनूल पर नज़र डालते हैं यूजर मैनूल आपको दो तरह की मिलेगी एक चाइनीज मिलेगी और इंगलिस मिलेगी इनमें काफी खर्चा की है इन्होंने जवदस्ती का तो मुझे लगता है कि Chinese English को एक ही कर सते थे तो यहां पर हर तरह के चीजों को दिया है यूजर मैनुवल को हमें इसा पढ़ना चाहिए तो यहां पर इनों ने सब तरह की चीजों को बताया हुआ है इसे होल दिश्क्वेंशी फ्रिज्ट मैंप्सिम्म निमम सबका बताया हुआ है डिस्प्ले मिनमम रीडिंग मैं इसा दिया हुआ है जिससे आप इसको चेक कर सते हैं और इसके अलावा भी बहुत तरहीं चीज यहां पर दी हुई है तो यहाँ पर अलग-अलग शीच दी हुई है और यहां पर जैसे कि मैंने बताया कि इसके कितना ohms यह चेक करेगा कितना voltage measurement करेगा तो सब कुछ बताया है जैसे यहां पर बात करते है micro ampere तक measurement करेगा mili ampere भी 600 milli ampere करेगा और 10 ampere यहां मेजरमेंट करेगा frequency की बात करेंगे गौ 10 Megahertz की frequency और जो 99परसेंट d эту cycle जिसको यह frequency को मेजर करते बता सकता है बात करेंगे 60 Mega ओम अंns तक रहे 16बह को मेजरमेंट करता है और मेरे अनुभाब केशाब से मेगा काफी हैं आपके मुबाइल के हिसाब से 20 मेगा से ज़्यादा रजिस्टर लगे नहीं होते हैं तो 22 मेगा 3 मेगा भी बहुत मैपसिमम होती हैं बजर मूड पर 50 यह बता रहा है यह बीब देगा 50 ओम तक दान दीजेगा 50 ओम तक यह बीब देगा और यह बताएगा कि 50 अगर कोई रजिस्टरेंस तो वह बीब देगा डायोड मोड पर डिस्प्ले में यह तीन वोल्टेज तक यह आपको बदा सता है अगर एक लेडी है और यहाँ पर आप इसको हर्स में दे सते हैं तो जैसे कि मैंने बताया कि आप इस मैनुवल से काफी कुछ पढ़ सकते हैं काफी कुछ समझ सते हैं तो आई यह चरा उसकी टेस्टिंग कर लेते हैं और देखते हैं कि यह खरीदने लाइक है या नहीं है बार मैं इसको 10 आउट आपर 10 जरूर देना चाहूंगा ठीक है इन मल्टिमेटर है जिससे मैं चेक करने वाला हूं उस मल्टिमेंटर को मैंने यहां पर मैंने मल्टिमीटर को इस तरह से साइट कर दिया है आपको यह मल्टिमीटर दिखाई दे रहा होगा सबसे पहले मैं आटो मूर में चेक कर रहा हूं तो कि यहां पर मुझे बहुत सारे रेजिस्टेंस ऐसे हैं जो मुझे जी रोम्स के मिल जाएंगे जिसमें यह बजर बजा देंगे यह देखें तो मैं आपर कि जी रोम्स के रेजिस्टर को धूर लेता हूं कि आप कि अ जैसे कि आप देख चाते हैं यह टू पॉइंट टू के का रेजिस्टर है जैसे कि आचा आप देखेगा यह आपको यह पर ओम्स की पूरी डिंग भी दिखाएगा जैसे देखें बन पॉइंट वन के का रेजिस्टर है और आप देखें जैसे यहां पर यह बजर बजा दिया मतलब इसका मतलब यह है कि यहां पर यह एक लो वैल्यू रेजिस्टर है और 00 Ohms का रेजिस्टर है और यहां पर देखें यह 2.1 K का रेजिस्टर है टोडलेंस है इसकी यह 1 K का रेजिस्टर है तो कितनी रीडिंग कितनी अच्छी और एक्कुरेट है यहां पर देखो इस बीप की कंटरीटी देखेंगे देखो यहां पर डूएल को लगी हुए है तो इसकी कंटरीटी देखेंगे इस रेजिस्टर की रेजिस्टर की रेजिस्टर रेजिस्टर है तो दोस्तो कैसा लागा यह मल्तीमीटर है बहुत अच्छा लागा यह में कमाल की बाते की है कुछ सीखने के नॉलएज भी दिया है सेख जाओ गे जिन्डी की बन जाएगी और जिन्डी की बन जाएगी तो पैसे कमाओगे है ना सो यह वीडियो इस मिल्टी मिन्टर के बारे में जरू देखे इस वीडियो को पूरा थैंक यू बरी मच और हमारा लाइव देखे आज के दिन का और पहला बैच का पहला दिन है काउंसलिंग क्लास है और तगरा कल सुभे से लाइव आ जाएंगे तो सुभेरे दुपए रात अब श्यूत्या है आपका प्रतम अब आपकं इसा ख्रीव युक्त पार स सदर्शन से बार्ड पार अब आपका प्रत में बाड़ी है अब कर को अधार हुआ तो आपके यूलने वाल यू अ श्रुपड यूलाई नियूवेशरा है तो आपके ने में भाड ने आपके पी